मेरा नाम सैयद जाफ़र हुसैन, मैं Ahle Bait Junior College में हिंदी अध्यापक हूँ। आज हम Inter Second Year का आधुनिक काव्य फोर्थ काव्य है Joh Beet Gayi, उसके बारे में देखेंगे। इसके कवि है हरिवंश राय बच्चन। अब यह हरिवंश राय बच्चन का परिचय। हरिवंश राय बच्चन का जन्म सन 1907 को इलाहाबाद से सटे प्रतापगढ़ जिले के एक छोटे से गांव बाबूपट्टी में हुआ था। यह हरिवंश राय बच्चन 1907 में इलाहाबाद के प्रतापगढ़ डिस्ट्रिक्ट में एक छोटा सा गांव बाबूपट्टी, वहाँ पे पैदा हुए। इनके पिता का नाम प्रताप नारायण श्रीवास्तव तथा माता का नाम सरस्वती देवी था। इनके पिता का नाम है प्रताप नारायण श्रीवास्तव और इनके माताश्री का नाम है सरस्वती देवी। इन्होंने प्रयाग विश्वविद्यालय से अंग्रेजी में एमए और कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से अंग्रेजी साहित्य के विख्यात कवि डब्ल्यू बी यीट्स की कविताएं पर शोध कर पीएचडी पूरी की। इन्होंने क्या है, प्रयाग से अंग्रेजी में एमए पास कर लिए और कैम्ब्रिज में जो यूनिवर्सिटी है उसमें अंग्रेजी साहित्य, अंग्रेजी के जो प्रोफेसर कवि डब्ल्यू के जो कविताएं हैं उसे शोध करके उसे चुन के पीएचडी उन्होंने पूरी कर लिया। इन्होंने 18 जनवरी सन 1903, 18 जनवरी 2003, 2003 को मुंबई में आपका निधन हो गया। ये था इनका परिचय। और इनका साहित्य योगदान क्या था? हरिवंश राय बच्चन की मौलिक रचना में मधुशाला, मधुबाला, मधुकलश, निशा निमंत्रण, मिलन यामिनी, घर के इधर उधर, ये उनके प्रमुख रचनाएँ हैं। उनकी गद्य रचनाएँ में ये तो इनके मौलिक रचनाएँ हैं, मधुबाला, मधुशाला, मधुकलश, निशा नियंत्रण, मिलन यामिनी, घर के इधर उधर, ये है। इसमें से फिर गद्य भाग है, क्या भूल क्या याद करूँ, छोटी छोटी कड़ियाँ, नीड़ का निर्माण, फिर फिर प्रमुख आदि है। ये इनके इंपॉर्टेंट गद्य रचनाएँ हैं। विषय और शैली की दृष्टि से स्वभावता बचपन के बच्चन की कविताओं का उल्लेखनीय गुण है। क्या है विशेष इनकी दृष्टि से देखे गए तो स्वाभाविकता क्या है? ये बचपन के, ये जो हरिवंश राय बच्चन है उनके कविताओं में ये लिखे हुआ है। इन्होंने इलाहाबाद का प्रवक्ताकार माना जाता है। इनको क्या है, इलाहाबाद के एक प्रवक्ता के वैसे इन्हों माने जाते हैं। अब कविता में अपन जा रहे हैं तो कविता का परिचय क्या है? ये कविता में हरिवंश राय बच्चन मनुष्य के अप्रिय बातों को भूलकर जीवन में आगे बढ़ने की प्रेरणा दी है। क्या है, इंसान अपनी जिंदगी अप्रिय बातों को, गुजरे हुए बातों को, जो इंपॉर्टेंट नहीं है वो बातों को भूलकर जीवन को आगे बढ़ने के लिए यह प्रेरणा दी जाती है। जीवन और मृत्यु ही सांसारिक जीवन का शस्त्र और परम सत्य है। क्या है जीवन और मृत्यु, मरना और जीना, ये तो सांसारिक जीवन का एक परम सत्य है। ये तो दुनिया में चलने वाली चीज है। जो चीज समाप्त हो गई उस पर निरंतर शोकुल होना व्यर्थ है। जो चीज अपने साथ समाप्त हो गई, गुजर गई, उसके बारे में हमेशा सोच के दुख होना बेकार है। प्रकृति भी मनुष्य को यही पाठ सिखाती है, जो अपना नेचर है ये भी इंसान को यही सिखाती है, जो चीज बीत गई उसके बारे में शोक करना बेकार है। जीवन की इसी निरक्षता का उदाहरण कविता में है। जो इंसान शोक मनाता उसके एग्जाम्पल्स ये पोएम में दिए गए हैं।
आकाश के कई तारे टूट जाने पर भी आकाश उन पर शोक नहीं मनाता। अब आसमान है, आसमान में रात में तारे आते, दिन में नहीं आते। फिर भी वो तारे टूट जाने के बाद भी आसमान क्या है, गम नहीं मनाता। उपवन में कितनी ही कलियाँ, फूल, पत्ते मुरझाए जाने पर भी वो निराश नहीं होते। अब बगीचा है, बगीचे में कलियाँ हैं, फूला हैं, पत्ते हैं, ये झड़ते रहते, फिर आते रहते, जाते रहते, लेकिन ये बगीचा निराश नहीं होता। जो व्यक्ति जीवन की नक्शवता को समझ लेता है वो हर दुख से ऊपर उठ जाता है। जो इंसान ये चीज़ों को समझता है वही इंसान हर दुख से, हर दुखीपन से ऊपर उठ के आता है। ये यहाँ पे इनके कविता में जो कविता है उसमें समझाना चाह रहे हैं। अब वो कविता देखेंगे। Joh Beet Gayi सो बात गई, जीवन में एक सितारा था, माना वो बेहद प्यारा था। वो डूब गया तो डूब गया, अंबर के अनंत को देखो। कितने इसके तारे टूटे, कितने इसके प्यारे टूटे, जो छुट गए फिर कहाँ मिले, पर बोले टूटे तारों पर कब अंबर शोक मनाता है। जो बीत गई सो बात गई। जीवन में वह था एक कुसुम, थे उन पर नित्य निछावर तुम। वो सूख गया तो सूख गया, मधुवन की छाती को देखो। सूखी कितनी इसकी कलियाँ, मुरझाई कितनी वलियाँ, जो मुरझाई फिर कहाँ खिले, पर बोले सूखे फूलों पर कब मधुवन शोर मचाता है। कब मधुवन शोर मचाता है, जो बीत गई सो बात गई। अब इसका सारांश देखेंगे। प्रस्तुत कविता में जो ये कविता है, ये कविता में कवि ने मनुष्य को अप्रिय बातों को भूल के जीवन में आगे बढ़ने की प्रेरणा दी। जो इंसान को अप्रिय, जो बेकार बातें हैं उसे भूल कर जीवन में आगे बढ़ने की प्रेरणा एंकरेज करने के जैसे है। जो चीज समाप्त हो गई उस पर निरंतर शोकुल होना व्यर्थ है। जो चीज खत्म हो गई उसके ऊपर अपन हर हमेशा निरंतर शोकुल शोक मनाना बेकार है।
कवि संदेश देते हैं कि जीवन में कष्टों के समय धीरज बांधना चाहिए। कवि का यह कहना है कि जीवन में परेशानियों के वक्त धीरज, यानी अच्छी तरीके से सोच समझ के काम करना, धीरज बांधना चाहिए। जैसे कि रोज आकाश की ओर एक बार देखिए, एक बार आकाश आसमान पे देखिए, शाम को उनके तारे आकाश में आती हैं। शाम के टाइम क्या है, आकाश में तारे आते हैं, फिर सवेरे एक एक होकर छूट जाते हैं। शाम में तो पूरा आसमान भर के तारे रहते हैं और दिन के टाइम एक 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 छूटते हुए जाते हैं। रात के समय अनेक तारों के आने पर आकाश आनंदित नहीं होता और सवेरे एक एक छूटने से दुखी नहीं होता। क्या है, आसमान रात में तारे आते के कि खुश नहीं होता और के कि सुबह में एक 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 धीरे धीरे झड़ जाने से उन्होंने दुखी भी नहीं होता। एक के छूटे जाने पर उसकी जगह दूसरे नए तारे आ सकती हैं। अगर से एक तारा वहां से टूट गया, गिर गया, झड़ गया तो उसकी जगह दूसरे तारे आ सकते हैं। इसी धीरज के कारण आकाश हमेशा निर्मल और निश्चित रहता है। ये चीज धीरज रखने से, खामोशी रखने से, अपनाने से, इसकी वजह से आसमान हमेशा निर्मल, खामोश और निश्चिंत रहता है। इसी प्रकार हमको भी अपने प्यारे व्यक्तियों या चीज़ों को खो जाने पर चिंतित नहीं होना चाहिए। इसलिए अपन भी क्या है, अपने जो प्यारे प्यारे व्यक्तियां, यानी जो अपने करीबी व्यक्तियां या कोई चीज़ें गुम जाने के बाद भी अपन परेशान नहीं होना चाहिए, उनकी जगह नई नई आएगी। अरे ये चीज़ टूट गई उनका सोचना नहीं है, उसकी जगह नहीं आ, आ सकती। इस तरह धीरज से आगे बढ़ना चाहिए, इस तरीके से खामोशी से आगे बढ़ना चाहिए। कुसुमों के सूख जाने पर अनेक कलियों के और बलरियों के मुरझाने पर मधुवन नहीं शोर मचाता। क्या है, फूल सूख जाने पर, कलियां मुरझाने पर जो बगीचा है उन्होंने शोर नहीं मचाता, क्योंकि वही इस आशा में बना रहता है कि मौसम आने पर वे कलियां, फूल, पत्ते और बलेरियां फिर खिलेंगे। क्योंकि उसे एक उम्मीद रहती, जो झाड़ को एक उम्मीद रहती, अगर से फिर मौसम आ जाने के बाद फिर झाड़ पे कलियां आते, फिर फूला होते, फिर पत्ते आते, फिर उसके ऊपर घूमने के लिए परिंदे आते हैं। इसी धीरज के कारण मधुवन हमेशा बाहर छा जाता है। इसी वजह से जो बगीचा है हमेशा बाहर रहता है। उसी प्रकार हमको भी हमारे प्रिय व्यक्तियों के तथा चीज़ों के खो जाने पर अधीर नहीं बनना चाहिए। इसलिए हम भी हमारे जो चीज़ें चले गए, जो प्यारे व्यक्तियां चले गए, उसके बारे में दुखी नहीं होना चाहिए। इसका संदेश, इस पाठ का संदेश हम ये सिखाता है कि कष्ट और सुख में एक ही तरह रहना। इसका संदेश क्या है? कष्ट हो दो या सुख हो दो, हमेशा एक ही तरह से रहना है। जो व्यक्ति जीवन की नश्वरता को समझ लेता है वो हर दुख के ऊपर उठ जाता है। जो इंसान ये चीज़ को समझता है, सीख लेता है, वही आदमी दुख से भी ऊपर उठ के आ सकता है। ये था ये कविता का सारांश और उद्देश्य।